हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का second preview of the day, South Africa versus Sri Lanka at the Arun Jaitley Stadium in Delhi. A big game for both these teams. दोनों टीम्स का ये ओपनर मुकाबला है, याद रखिए सेकंड गेम है ऑफ the day, तो प्रीव्यूज थोड़े शॉर्ट रखेंगे। We'll go through the player cards real quick and win prediction इस मुकाबले के लिए I think south Africa की जो बैटिंग साइड है काफी स्ट्रांग है एंड ये जो पिच है उन्हें एड करनी चाहिए, हेंस मैं अभी के लिए उन्हें फेवर कर रहा हूँ। Regular investment strategy and small leagues on MyMaster11 जहाँ 1 लाख का गिव अवे ओपन हुआ है for the first two games, तो इंश्योर आप साइन अप कर लें अभी के अभी। Link in the description of this video and my refer code is FCP and तीन टीम से ज्वाइन करना वो free give away. Mini GLs आप खेल सकते हो on your regular apps and Exchange22 पे rupees 50 on sign up, so ensure you sign up right away. And अब चलते हैं प्रीव्यू की तरफ। उसके पहले Fantasy Cricket Pro आपको पे आपको फाइनल टीम्स अपडेट सब कुछ मिल जाएंगी on Telegram and Twitter. And if you like the content, remember to like, comment, share and subscribe. Let's get to the weather report for the day. वापस clear and sunny weather, Delhi में काफी गर्मी होती है याद रखिएगा, एंड डे गेम्स में कभी कभार वो टर्न को एड कर जाती है, तो पिच रिपोर्ट में थोड़ा और डिटेल में डिस्कस करेंगे उस बात को। गुड पिच फॉर बैटिंग, पूरे आईपीएल सीजन में हमने यहाँ पे काफी रन देखे। क्यों देखे? आप यहाँ पे ग्राउंड डायमेंशन देख सकते हो, 57 metre straight and 62 metre square, जो काफी शॉर्ट है। हमने ये डायमेंशंस देखे थे in the India Australia ODI series and एकदम यहाँ पे आपको एक फ्लैट ट्रैक दिख रही है। बट प्लीज याद रखिए ये गेम स्टार्ट हो रहा है 2 बजे एंड फर्स्ट इनिंग्स में थोड़ी सी टर्न हो सकती है and then gets better for batting. तो I think the team that will win the toss will opt to chase first, but maybe अगर पिच बदल जाए तो वो बात बदल सकती है। उसके अलावा शॉर्ट डायमेंशंस को दोनों टीम्स एक्सप्लॉइट करने की पूरी कोशिश करेगी। फिर एक्सपेक्टेड प्लेइंग 11 की बात करें, Quinton de Kock, Temba Bavuma, Rassie van der Dussen, Aiden Markram, Heinrich Klaasen, David Miller, Marco Jansen, Kagiso Rabada, Gerald Coetzee, इनके प्लेस में कोई दूसरे पेसर भी खेल सकते हैं, लुंगी एनगिडी एंड मेरे हिसाब से वन बिटवीन शम्सी या महाराज, अनलेस इनको दोनों स्पिनर्स के साथ जाना है, but I am not sure कि इन शॉर्ट डायमेंशंस पे इनको दो स्पिनर्स लगेंगे। श्रीलंका की बात करें, पाथुम निसंका, कुशल परेरा अगर फिट होंगे तो वो खेलेंगे, एल्स दिमुथ करुणारत्ने, कुशल मेंडिस, सदीरा समरविक्रमा, चरित असलंका, धनंजय डिसिल्वा, दासुन शनाका इनके captain, Dunith Wellalage, Lahiru Kumara, Kasun Rajitha and Matheesha Pathirana to round up the side. तो दो काफी स्ट्रॉन्ग टीम्स हैं यहाँ पे। ऑब्वियसली साउथ अफ्रीका का थोड़ा सा एज है, तो without wasting any further time let's get to the player cards. And before that remember to sign up on MyMaster11 and on Exchange22. दोनों ऐप्स पे no GST and Exchange22 अब टीडीएस भी नहीं लेगा। दोनों ऐप्स के लिंक्स है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। अब हुई साउथ अफ्रीका की बात। पहले हमारे जो प्लेयर हैं Quinton de Kock, I think बहुत ही अच्छे खिलाड़ी हैं, दिल्ली के लिए खेल चुके हैं, सब कुछ यहाँ पे उन, उनके पास अनुभव भी होगा। उसके अलावा याद रखिए कि बहुत अच्छा शॉर्ट रेंज है, पेस को अच्छा खेलते हैं, बट अगर एक स्लो ट्रैक रहा फिर इन्हें कुछ दिक्कतें आ सकती है। एंड याद रखिए कि I am not sure about Maheesh Theekshana's fitness, अगर वो खेलते हैं ऑब्वियसली सीधा स्लॉट इन हो जाएंगे। अब गेम में के बाद हमने जो सुना था मे बी वो खेले या ना खेले, तो उस बात पे बेसिस है। बट अगर तीक्षाना खेलते हैं इनके लिए एक बहुत बड़ा थ्रेट बनेंगे एंड फिर इनकी जो वैल्यू है थोड़ी वहां पे कम हो जाएगी। फिर आते हैं टेम्बा बवूमा के पास। इवन दो इनका स्टाइल अनकन्वेंशनल है, काफी रन ये बना चुके हैं, सिर्फ एक इशू है कि जब हाई पेस होती है तब उन, उन्हें दिक्कतें हो सकती है। तो किसकी तरफ मैं इशारा कर रहा हूँ यहाँ पे, लहीरू कुमारा की तरफ में भी वो उन्हें थोड़ा परेशान कर पाए। फिर रासी वैंडर डसन बहुत ही अच्छे खिलाड़ी हैं। स्लो डेक्स पे जब स्पिनर्स लाइन एंड लेंथ के साथ डालें तब इन्हें दिक्कतें आ सकती है, एल्स जब अच्छी बैटिंग ट्रैक्स है तब तो मुझे नहीं हिम्मत है इन्हें ड्रॉप करने की। फिर चलते हैं एडन मार्करम की तरफ। आई थिंक बहुत ही टैलेंटेड खिलाड़ी हैं, आईपीएल में भी अच्छा किया है, थोड़ा इनका कंसिस्टेंसी का इशू रहता है एंड उसके अलावा सेकेंड इनिंग्स में इनका रिकॉर्ड कुछ खास अच्छा नहीं है। फर्स्ट इनिंग्स में अपना इनिंग्स पेस कर सकते हैं एंड हेंस में भी वहां पे उन्हें थोड़ा एडवांटेज मिल जाता है। ऑफ स्पिन भी डाल लेते हैं जब टीम सामने लेफ्टीज हो तो बिल्कुल इन्हें यूज किया जाता है। एंड एक बात हमने देखी है, साउथ अफ्रीका जनरली सिर्फ फाइव मेन बॉलर्स के साथ उतरती है, तो ज्यादातर इनकी बॉलिंग तो आती ही है। फिर remember to sign up on the MyMaster11 app, यहाँ पे आपको मिल जाएगा रुपीज ट्वेंटी परसेंट रियल कैश, ये सिर्फ न्यू यूजर्स के लिए ऑफर, प्लीज रिमेंबर दैट। फिर चलते हैं यहाँ पे ऑनरिक क्लासेन की तरफ। इनका जो फॉर्म है एकदम लाजवाब फॉर्म में चल रहे हैं, बहुत ही बड़े हिटर हैं एंड बाउंड्री बोनस पॉइंट भी बहुत देके जाएंगे। ये ग्राउंड डायमेंशंस पे तो आई डोंट थिंक किसी को इन्हें बॉलिंग करनी होगी बिकॉज काफी डेंजरस है। एक बात याद रखिए कि यहाँ पे Matchups ज्यादातर बैटर्स के पास में एनए लिखा हुआ है, एज इन्होंने बहुत रीसेंट Cricket नहीं खेला एक दूसरे के सामने। श्रीलंकन साउथ अफ्रीका बहुत पहले खेला था इन्होंने, जो एक बड़ी सीरीज तब हुई थी। फिर चलते हैं यहाँ पे एंड एक और बात याद रखिए हेनरिक क्लासेन के साथ कि जब एक्सट्रीम फास्ट बॉलिंग हो एंड क्वालिटी हो तब वहां पे थोड़ी सी उनकी वीकनेस है, बट वो भी मैं ज्यादा बड़े अटैक्स के सामने ही वो रिस्क लूंगा, एल्स ये रिस्क मैं नहीं लूंगा इन्हें ड्रॉप करने का। डेविड मिलर की बात की जाए, फर्स्ट इनिंग्स में ठीक ठाक रिकॉर्ड है, सेकंड इनिंग्स में एवरेज रिकॉर्ड है, पिच भी इन्हें सूट करनी चाहिए, फॉर्म भी इनका अप एंड डाउन रहता है। अब ये ज्यादातर इनकी गलती नहीं है, प्रॉब्लम क्या होती है कि जब तक ये आते हैं बचे रहते हैं पांच ओवर छह ओवर, तो इन्हें आके पहले बॉल से प्रहार करना होता है, हेंस थोड़ा सा डिफिकल्ट हो सकता है इनके लिए। जीएल में फर्स्ट बैटिंग में बिल्कुल ट्राई करूंगा। मार्को यानसन ऐसे खिलाड़ी हैं जब अपफ्रंट पिच में कुछ हेल्प हो तब ऐसे बॉलर ज्यादा वैल्यूएबल बन जाते हैं, बट दिल्ली में हमने ज्यादातर ऐसा देखा नहीं है, अनलेस पिच कुछ एकदम अलग बन जाए, उसके अलावा मे भी दूसरे ट्रैक्स पे डोसाइल हो। बट याद रखिए कि इनकी बैट के साथ भी वैल्यू है। जो साउथ अफ्रीका T20 हुआ था वहां पे राशिद खान को काफी छक्के मारे थे इन्होंने, तो ट्राई किए जा सकते हैं ऑलराउंड वैल्यू के हिसाब से, बट I don't know कि इस ट्रैक से इन्हें उतनी कुछ खास हेल्प मिले या नहीं।
Over to Kagiso Rabada, class खिलाड़ी हैं, एकदम फास्ट पेस से डालते हैं ये एंड ज्यादातर ऑपोजिशंस को रैटल कर जाते हैं। याद रखिए कि श्रीलंका को फास्ट पेस के सामने तकलीफें हो सकती हैं, तो कगीसो रबाडा को मैं कोई भी सिचुएशन में नहीं छोड़ूंगा। बॉलिंग सेकंड में आप जीएल में कुछ टीम्स में छोड़ सकते हो, वो भी बेटर टीम्स के सामने। अगेन श्रीलंका में भी अब तो अगर आप 20 टीम बना रहे हो तो 3-4 टीम से ज्यादा मैं छोड़ने की हिम्मत में मैं तो नहीं करता। Matchups इनके ठीक ठाक हैं, पहले खेल चुके हैं कुशाल मेंडिस, कुशाल परेरा के सामने, एंड मे बी पिच इन्हें खास सूट ना करे, बट ये भी दिल्ली में खेल चुके हैं, ठीक ठाक एक्सपीरियंस है इनके पास, तो देखते हैं कैसे यूज किया जाए। फिर चलें जेराल्ड कूजिया की तरफ, न्यू खिलाड़ी हैं ये इस टीम में। इनकी जो लाइन एंड लेंथ है काफी एरेटिक है, जो तकलीफ बन सकती है, बट जनरली हम क्या देखते हैं एरेटिक बॉलर्स के साथ, जैसे आप शदाब देखिए, हसन अली देखिए, कोटजिया देखिए, कभी कभार एनगीडी के साथ भी देखते हैं हम ये, क्योंकि इनका लाइन एंड लेंथ ऊपर नीचे होता है, कभी कभार इन्हें वही खराब बॉल्स पे विकेट भी मिल जाती हैं, तो जीएल में ट्राई करने लायक है, मे बी मेरे बेस टीम में ना हो। फिर चले यहाँ पे लुंगी एनगीडी के पास, तो वाइल इनका जो प्रीवियस रिकॉर्ड है पहले अप एंड डाउन रहता था, बट अब ये काफी इंप्रूव कर चुके हैं अपने आप को even in the power play overs, तो वहां पे की कॉग हो सकते हैं। इंडियन कंडीशन में ये डेथ में भी काम आएंगे, एज इनके जो वेरिएशंस है, जैसे ये धूप आती है पिच में होल्ड आने लगती है, वैसे इनके वेरिएशंस काम आते हैं। फर्स्ट इनिंग्स में तो बिल्कुल इन्हें छोड़ने की हिम्मत मैं नहीं करूंगा, एंड काफी अंडररेटेड है मेरे हिसाब से, एक की रोल प्ले करेंगे ये for South Africa in this whole World Cup, specially क्योंकि नॉकिया अवेलेबल नहीं है। फिर आते हैं शामजी की तरफ, एक बहुत ही इंपैक्टफुल प्लेयर हैं, जब विकेट्स लेंगे तो इन्हें बंच लेंगे, बट इनकी लाइन लेंथ वापस एक इशू है, ये बहुत बार down the leg side slide कर जाते हैं एंड वो हिसाब से काफी रन्स भी दे सकते हैं, तो इकोनॉमी पॉइंट्स आप नहीं एक्सपेक्ट कर सकते हो इनसे, बट ये जब विकेट्स लेते हैं तो बंच में लेते हैं, तो X factor type of player है, जब आप लोगे तो जीएल टीम्स में सीवीसी भी कर सकते हो। केशव महाराज आई थिंक एकदम एक्यूरेट बॉलर है, लाइन एंड लेंथ पे रिलाई करते हैं। फर्स्ट इनिंग्स में इन्हें ज्यादा विकेट्स नहीं मिलते हैं एज बैटर्स इन्हें खेल के निकालते हैं, बट सेकंड इनिंग्स में अंडर प्रेशर ये जरूर वर्थ कंसिडरिंग है एंड इनका फॉर्म भी अच्छा है। ऑस्ट्रेलिया के सामने सेकंड इनिंग्स में आई थिंक हमने भी वो गेम में पिक किया था, इन्हें 4 विकेट्स लेके गए थे, तो हेंस आई थिंक उस टाइप ऑफ सिनेरियो में बिल्कुल इन्हें लिया जा सकता है। तो ये हुई साउथ अफ्रीका की बात। अब चलते हैं श्रीलंका की तरफ। तो श्रीलंका की बात करें ना, before we start talking about Sri Lanka, जैसे मैंने कहा महेश तीक्षणा अगर फिट होंगे तो मेरी टीम में भी बिल्कुल आ जाएंगे। महेश तीक्षणा का भी मैं थोड़ा बैकग्राउंड दे देता हूं आपको। ऐसे टाइप के प्लेयर हैं कि जब आएंगे ऑन अ स्लो पिच जहां पे वेरिएबल बाउंस है वहां पे तो बहुत ही ज्यादा इफेक्टिव हो जाते हैं। एल्स समझा आप साउथ अफ्रीका टीम के सामने कंसिडर करें तो क्विंटन डिकॉक एंड बवुमा को अप टॉप ये परेशान कर सकते हैं, तो अगर खेलेंगे आप बेस टीम में जरूर लीजिएगा। इन्हें एशिया कप में थोड़े डेथ ओवर्स भी मिले थे।
तो चलते हैं पाथुम निस्संका की तरफ। राइट हैंड बैटर, इन्हें अपफ्रंट तकलीफें होती है in front of raw pace जो रवाडा ऑफर करेंगे, बट क्योंकि ऐसे टाइप के प्लेयर हैं तो थोड़ा अपना समय लेके खेलते हैं, ज्यादा समय वो जल्दी आउट होना उनका मुश्किल है अनलेस इन्हें एक पीच मिल जाए। एंड फैंटेसी वैल्यू के हिसाब से एक ठीक ठाक पिक है। दिमुथ करुणारत्ने रिसेंट फॉर्म बहुत खराब रहा है, एक टेस्ट स्पेशलिस्ट हैं, वापस अपना समय लेके खेलते हैं, बट अगर कुशल परेरा फिट हुए तो इनको टीम में जगह भी नहीं मिलेगी। बट वैसे एक लो रिस्क बैटर है, स्ट्राइक रोटेशन अच्छा है इनका, मे बी जीएल में कुछ टीम में ट्राई कर सकते हो। एज ऐसे टाइप के प्लेयर है कि जब सेट हो जाए तो कन्वर्जन रेट इनका अच्छा है। कुशाल परेरा वाइल इनके रिकॉर्ड्स इंप्रेसिव नहीं है, ये ऐसे प्लेयर हैं जो एकदम काउंटर अटैकिंग है, ये सीधा अटैक बैटर बॉलर्स को लेके जाएंगे एंड ये ऐसे प्लेयर हैं कि ये 30 बॉल भी सेट होंगे तो 40-45 तो इजीली मार जाएंगे। तो ऐसे टाइप के प्लेयर हैं, पावर प्ले में बहुत क्रूशल हैं, बट अगर पावर प्ले में दोनों साइड से अच्छी बॉलिंग आ रही हो तो वहां पे इन्हें कुछ तकलीफें हो सकती हैं एंड इनके कुछ Matchups है जो मैं आगे डिस्कस करूंगा। आई थिंक मेरी गट फीलिंग इनके लिए बट पॉजिटिव है, एज अगर दिल्ली में वो फ्लैट ट्रैक रही तो वो ये यहाँ काम कर सकते हैं, तो मे बी मेरे बेस टीम में आ जाए, who knows, but GL में तो मैं इन्हें काफी ट्राई करने वाला हूँ इस गेम में। फिर कुशाल मेंडिस की तरफ चलते हैं। अफगानिस्तान के सामने क्या पारी खेली थी इन्होंने in the warm up games, अगर आपने नहीं देखी तो बस जाके वो गेम आप देखिए, चाहे राशिद हो कोई और बॉलर हो, इन्होंने इन्हें बहुत ही ज्यादा अटैक किया एंड पेस को भी अच्छे से खेल लेते हैं। इनकी एक की वीकनेस है, ये कंपल्सिव पुलर है, बार बार ये बॉल को पुल करते हैं एंड उसकी उसी केस में इनका एज लग जाता है एंड रबाडा इस चीज को एक्सप्लॉइट करने की कोशिश करेंगे, रबाडा एंड एनगिडी बोथ। तो इस बात का ध्यान रखिएगा कि ये चीज बिल्कुल हो सकती है, compulsive pulling and outside edge इनका बहुत बार लग जाता है जब चैनल में वो डालते हैं and outside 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 off rather अपना बैट हैंग करते हैं, तब इनकी आउटसाइड एज वहां लग जाती है। तो इन दो बातों का ध्यान रखिएगा। जीएल में इन्हें रोटेट किया सकता है, बेस टीम में मैं नहीं करूंगा, as right hand batter up front value है, प्लस विकेट कीपिंग वैल्यू भी देके जाएंगे। फिर आते हैं सदीरा समरविक्रमा की तरफ। स्पिन बहुत अच्छा खेला इन्होंने in the Asia Cup, good strike rotator, but maybe मेरी टीम में यहाँ तो जगह ना मिले इन्हें, बट आप जीएल में इन्हें ट्राई कर सकते हो। सेम यहाँ पे होंगे चरित असलंका, सिमिलर रोल में है ये दोनों। Charith Asalanka part time off spinner भी है, थोड़ी बहुत स्पिन डाल लेते हैं। अगर मुझे लग रहा है कि कुछ मूवमेंट हो, अपफ्रंट विकेट्स हो, फिर इन्हें ट्राई किया जा सकता है। फिर आते हैं धनंजय डिसिल्वा की तरफ। अब बैट के साथ इनका रिकॉर्ड कुछ खास नहीं है, average below 13 both innings. As issue क्या है कि ये वैसे शॉर्ट आफ्टर शॉर्ट जाते हैं एंड ऑलराउंड वैल्यू अच्छी है। ज्यादातर श्रीलंका 5 या 6 बॉलर ही खिलाती है, तो इनके ओवर्स अच्छे खासे आते हैं एंड क्योंकि शनाका साहब ज्यादा डालते नहीं, इनके ऊपर दारोमदार और बढ़ जाता है। तो हेंस फैंटेसी वैल्यू के हिसाब से अच्छे हैं, 40-50 पॉइंट ज्यादातर दे ही जाता है।
फिर आते हैं दासुन शनाका की तरफ। अच्छे बॉल स्ट्राइकर है बट रिसेंट फॉर्म इनका काफी खराब है, ऐसा कुछ नोटवर्दी किया नहीं इन्होंने। एंड जीएल में भी अगर मैं 20 टीम्स बना रहा हूँ तो 3-4 टीम से ज्यादा में इन्हें नहीं लिया जाएगा, चाहे ये इस मैच में 100 भी मार दें, इस कंसिस्टेंसी हमने देखी नहीं इनसे। फिर आते हैं दुनित वेल्लालगे की तरफ। एकदम क्लास प्लेयर हैं, अपकमिंग टैलेंट है in Sri Lanka, accurate line and length with the ball and with the bat भी एकदम स्टेबली खेलते हैं। तो अगर आपको लग रहा है कि अपफ्रंट श्रीलंका को कुछ स्ट्रगल्स हो विद द बैट, ये नीचे आके बैट और बॉल दोनों से काम कर जा सकते हैं, जैसे रचिन रविंद्र के साथ हमने देखा था। फ्लैट पिचेस पे एंड सामने जब लेफ्ट हैंडर्स है तब इन पे रिस्क लिया जा सकता है। फिर है Exchange22 का लीडर बोर्ड, इंश्योर आप सब साइन अप करें। कुछ टॉप प्राइजेस हैं आप सभी के लिए। आपको क्या करना है, बस जाना है, साइन अप करना है एंड खेलना है ऐप पे, एंड आप ये लीडर बोर्ड में ऑटोमेटिकली एलिजिबल हो जाओगे। एंड ऑल्सो याद रखिए कि यहाँ पे ना जीएसटी भरना है ना TDS, so one of the exclusive offers only from this app. User के लिए सोच रहे हैं, बहुत अच्छी बात है। सो इंश्योर कि आप जल्दी से वहां जाके साइन अप कर लें। अब चलते हैं लहीरू, एक हैवी बॉल डालते हैं वो भी गुड लेंथ पे। बहुत ही कम प्लेयर्स हैं आजकल के जमाने में जो आके एकदम वो हैवी बॉल डालते हैं एकदम एट पेस, आपको लगता है कि बैट एकदम पीछे चले जाए, ऐसी टाइप की बॉलिंग है उनकी, तो बिल्कुल कंसिडर करने लायक। सेकंड इनिंग्स में अंडर प्रेशर बहुत सारे विकेट्स लेते हैं and I think first innings में भी कंसिडर करने लायक। जो टीम्स पेस अच्छा खेलती हैं जैसे साउथ अफ्रीका है, ऐसे कंट्रीज आ रहे हैं जहाँ पे पेस एंड बाउंस अच्छा होता है ऑन द ट्रैक, तो वहां पे इन पे रिस्क लिया जा सकता है। फिर आते हैं कासुन रजिता की तरफ। वैसे ये अपफ्रंट मूवमेंट पे रिलाई करते हैं off the deck, maybe Delhi में उतना ना मिले उन्हें, एंड डेथ में थोड़े एवरेज है। डेथ में ये ज्यादातर आई थिंक कुमारा एंड उसके साथ साथ पथिराना के साथ जाएंगे। फिर चलें पथिराना की तरफ। आईपीएल में बहुत इंप्रेस किया इन्होंने। एक तकलीफ है इनकी कि इनकी एक्यूरेसी बहुत बार हमने देखा है in the last few months, down the leg side डाल के वाइड्स 5 वाइड्स डाल लेते हैं, तो एक्यूरेसी एक बहुत बड़ी कंसर्न है। बट उसके अलावा बॉलिंग सेकंड में जब टीम्स के पास अच्छे बॉल स्ट्राइकर्स हैं तब इन पे रिस्क लिया जा सकता है। ज्यादातर इनको जो विकेट्स मिलते हैं वो आते हैं bowling first in the death. उसके अलावा कुछ खास गेम्स अब तक खेले नहीं ओडीआईज में इन्होंने, हेंस मैंने फर्स्ट एंड सेकंड इनिंग्स का रिकॉर्ड नहीं डाला हुआ है। फिर चले Matchups की तरफ। अब कुछ ज्यादा Matchups नहीं है, बट धनंजय वर्सेस महाराज एक बार आउट हुए हैं यहाँ पे, एंड आप देख सकते हो स्ट्राइक रेट भी कुछ खास नहीं है। कुशल मेंडिस वर्सेस रबाडा, वापस यहाँ पे स्ट्राइक रेट बहुत खराब है, इवन दो आउट नहीं हुए पहले। अब ये एक बात याद रखिए कि ये जो ज्यादातर बॉल्स इन्होंने डाले हैं कुशल मेंडिस को, वो डाले हैं साउथ अफ्रीकन कंडीशन में जहाँ बाउंस बहुत ज्यादा है। मे बी यहाँ पे उतनी बाउंस ना हो, तो आप ये एंड कुशाल कुशाल परेरा वर्सेस एनगीडी वाले Matchups पे ज्यादा रीड इनटू मत करिए, but just good for reference, ताकि आपको पता हो कि समझिए आपको कुसाल मेंडिस को ड्रॉप करना है तो कौन से बॉलर उनके लिए थ्रेट बन के आएंगे। अब चलते हैं आज के बेस टीम की। तो बेस टीम की बात कर लें, we start with the keeping section. Quinton de Kock, Kusal Mendis and Heinrich Klaasen, ये तीनों एकदम टॉप पिक्स है। मैं तो तीनों को छोड़ने की हिम्मत बिल्कुल भी नहीं करूंगा। कुसाल पेरेरा जैसे मैंने कहा कुछ टीम्स में ट्राई कर सकते हो। बैटिंग सेक्शन में रासी वैन डर डसन एंड पाथुम निसंका, ये दोनों को मैं लेके जाऊंगा। निसंका अगर अपफ्रंट बहुत पेस एंड थोड़ी बहुत हेल्प हो तो उन पर रिस्क लिया जा सकता है। उसके अलावा यहाँ पे काफी इनफॉर्म बैटर्स है, बट ऑब्वियसली आप सबको नहीं ले सकते हो। ऑलराउंडर्स की बात करें, एडन मार्करम, धनंजय डिसिल्वा दोनों मेरे साइड में सीधा आ जाएंगे। Dunith Wellalage based on the toss मैं उन पे कॉल लूंगा। बॉलिंग सेक्शन की बात करें, कगीजो रबाडा, महेश तीक्षणा, लुंगी एनगिडी, ऑलरेडी आपको तीनों के बारे में बता चुका हूं मैं क्यों उन्हें लूंगा। एंड मथीशा पथिराना अगर पहले बॉलिंग करते हैं तो अब यहाँ पे कॉल लेना है हमें बिटवीन पथिराना एंड दुनित वेल्लालगे। अगर दुनित वेल्लालगे सेकंड डालते हैं तो उन्हें लिया जा सकता है, एल्स आप लेके जाओगे पथिराना को। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात की जाए तो अभी के लिए मैं जा रहा हूँ safe with Aiden Markram and Dhananjaya de Silva, as दोनों से ऑलराउंड वैल्यू की एक्सपेक्टेशंस है हमें। बट अगर आपको दूसरे चॉइसेस कंसिडर करने हैं, क्विंटन डिकॉक, एनरिक क्लासन दोनों ही टॉप चॉइसेस है। तो ये हुई आज की बेस टीम की बात। अब चलते हैं आज के ग्रैंड। तो Grand League Options की बात की जाए, low select dark horse picks Kusal Perera and Lungi Ngidi दोनों ही अच्छे चॉइसेस है। ऑलरेडी मैं आपको प्लेयर कार्ड सेक्शन में बता चुका हूँ क्यों, तो अगर नहीं पता तो पहले जाके प्लेयर कार्ड्स को रिवाइज कर लीजिए। High select drop risk bomb Kusal Mendis based on the pace that the opposition has and वो लाइन एंड लेंथ को वो टैप कर सकते हैं जहां पे उनकी वीकनेस है। And Marco Jansen based on the conditions, as maybe उन्हें कंडीशन से कुछ खास हेल्प ना मिले। फिर चलते हैं Grand League Options की तरफ। Batting first Dhananjaya de Silva and Aiden Markram, batting second Pathirana and Ngidi, दोनों ही अच्छी चॉइसेस बनेंगे while bowling first. And in both Quinton de Kock and Heinrich Klaasen, specially Heinrich Klaasen based on his form, I think safe vice captaincy option तो बिल्कुल बनेंगे वो। तो ये मेरे आज के Grand League Options. उसके अलावा रिमेंबर कि Exchange22 पे अब तक ये गेम लाइव नहीं हुआ है, बट जैसे ही लाइव हो जाएगा एंड अगर कोई डिसेंट पिक्स है मैं आपको बता दूंगा on Telegram. So remember to join us on. सारे फाइनल टीम्स अपडेट सब कुछ आपको यहीं पे मिलेंगे। And if you like this video remember to like, comment, share and subscribe. Comments में जरूर प्रेडिक्ट करेगा आपको क्या लगता है कितने रन बनाएंगे क्विंटन डिकॉक। जल्दी मिलेंगे एक और प्रीव्यू के लिए। Thank you so much for tuning in and thank you so much for all your support.